राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? हमारे चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, जो भक्त देवी लक्ष्मी की पूजा करते हैं, उनके लिए संसार में कुछ भी अपरिहार्य नहीं है। गृह लक्ष्मी देवी गृहिणियों यानी घर की स्त्रियों में लज्जा, क्षमा, शील, स्नेह और ममता रूप में विराजमान रहती हैं। शुक्रवार को लक्ष्मी देवी हेतु विशेष दिन माना जाता है। इस दिन देवी लक्ष्मी की पूजा अर्चना पुष्प व चंदन से कर चावल की खीर से भोग लगाया जाता है। धन की देवी माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करना काफी आसान है। यदि आप चाहते हैं कि आपके धन में दुगना, तिगना, चौगुना अनादि वृद्धि हो तो करें माँ लक्ष्मी को प्रसन्न और करें शुक्रवार के दिन यह कुछ विशेष उपाय। धन की वृद्धि के लिए शुक्रवार के दिन पीले कपड़े में पांच पीली कौड़ी और थोड़ी सी केसर चांदी के सिक्के के साथ बांधकर अपने धन रखने के स्थान पर रखें। इससे धन में वृद्धि होती है। इसके अच्छे प्रभाव जल्दी ही सामने आने लगते हैं। अगर आपके व्यवसाय में गिरावट आ रही है, व्यवसाय अच्छा नहीं चल रहा, तो व्यवसाय में लाभ के लिए शुक्रवार के दिन कार्य स्थल जाने से पहले इस मंत्र की एक माला का जाप करें। मंत्र है ओम हिरी श्री क्री श्री क्री क्ली श्री महालक्ष्मी मम ग्रह धन पूर्य पूर्य चिंताए दूर्य दूर्य स्वाहा। मंत्र है ओम हिरी श्री क्री श्री क्री क्ली श्री महालक्ष्मी मम ग्रह धन पूर्य पूर्य चिंताए दूर्य दूर्य स्वाहा। इस मंत्र का जाप करके आप अपने कार्य स्थल पर जाएं। इससे व्यवसाय में अद्भुत लाभ होगा। अगर आपको धन संबंधी समस्याएं हैं, आपके घर में धन टिकता नहीं है, धन की हानि हो रही है, तो धन के लाभ के लिए शुक्रवार के दिन सायंकाल के समय सूखी काली हल्दी की गांठ लें। हल्दी की गांठ का सिंदूर व धूप से पूजन करें। फिर एक मौली यानी कि लाल रंग का कलावा लें और दो चांदी के सिक्के लें। कलावे से आप दो चांदी के सिक्के हल्दी की गांठ के साथ बांध दें। आपको कलावे से दोनों चांदी के सिक्के और हल्दी की गांठ पूरी तरह से ढक देनी है। अब इसके बाद आप हल्दी की गांठ और चांदी के सिक्के माँ लक्ष्मी के चरणों में रखें।
और जय माँ लक्ष्मी, जय माँ लक्ष्मी का 108 बार जाप करें। जाप करने के बाद आप देवी लक्ष्मी से धन लाभ की प्रार्थना करें। प्रार्थना करने के बाद आप इस हल्दी के गांठ को अपने धन रखने के स्थान पर रख दें। इससे आर्थिक समस्याएं हल होती हैं, धन की हानि नहीं होती, धन प्राप्ति के नए मार्ग खुलते हैं, धन का लाभ होता है। अगर चांदी के सिक्के ना हो तो आप एक दो रुपए वाले सिक्के भी आप हल्दी की गांठ के साथ रख सकते हैं। पर ध्यान रखें, सिक्कों को पहले आप शुद्ध जल से और फिर गंगा जल से धो लें। शुक्रवार के दिन सफ़ेद रंग की वस्तुओं और सफ़ेद रंग के खाद्य पदार्थ का दान करना शुभ माना जाता है और जितना हो सके इस दिन गरीबों को दान दें। शुक्रवार के दिन एक मुट्ठी अखंडित बासमती चावल को बहते जल में महालक्ष्मी का स्मरण करते हुए छोड़ दें। इससे धन की वृद्धि होती है और धन की वृद्धि बनी रहती है, घर में Sukh-समृद्धि आती है। शुक्रवार के दिन भगवान विष्णु का अभिषेक दक्षिणावर्ती शंख में जल भर के करने से माँ लक्ष्मी जल्दी ही प्रसन्न हो जाती हैं। शुक्रवार के दिन देवी लक्ष्मी के मंदिर जाकर शंख, कौड़ी, कमल, मखाना, बताशा अर्पित करें। इससे दरिद्रता दूर होती है। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें। हमारी और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching. Radhe Radhe.